जो परेटिशन लोग हैं, इसर जो समाज को भीगाडने का जो काम कर रहे हैं, सबसे पहले तो पुलिस उनके अपर एक CBI जाज बिटा हैं, और एक CBI जाज उनके अपर इसलिए बिटा है, जो लोगों को पकड़ा है, उन लोगों को पूछे कि तुमको किसने मेसेज दिया था यहां पर जमाओने, वो बोले हमें को फलाने अजमीने, उससे पुछो, वो बताएंगा, एक चेन निकालो पूरी, वो चेन निकालने से मालूम पड़ेंगा, कि यह मालो नीमे कोन दंगे कराना चाहते हैं, कोन फसाद कराना चाहते हैं. दोस्तों आप देख रहे हो जेके नेशनल नियूज, मैं आपका साथी, आपका दोस्त जेपी आदो, और हम आपको बता दे कि आज हम ऐसे सक्स के पास हैं, जिनको लोग बिल से, जुबान से और हिर्दे से भी जानते हैं, और नाम के भी मुस्ताद नहीं हैं, इब्राहिम स मालोनी मलाड के अंदर में अच्छी सक्सियत हैं, हम आपको दोस्तों बता दे कि तीस तारीक के दिन कुछ ऐसी घटनाय हुई थी, दो गुटों के अंदर में, जिसको लेकर काफी यहां पर तनाव था, और जिसको प्रसासन ने अपने तरीके से सुचारो रूप से सब सही क कोई कह रहा है, सही हो रहा है, होना भी चीए क्योंकि दो गुटों की बाते थी, इस बात को लेकर के हम आज इबराहिम सेख जी के पास आयो हुए हैं, और हम आप से जानने की कोशिस करते हैं, कि पूरा मामला क्या है, और आपके हिसाब से जो समाज में बाते या मैसेज जा पताओ और बेवहार या समाज के अंदर में किस तरीके से लोगों के अंदर में दिलों की अंदर ठंड़क पहुचना चाहिए, अभी हम आपको आप कैमरे पे दिखाने की कोशिस करते हैं, कि पुलीस जो है, कारवाई तो करी रही है, पुलीस को जो नदर आएगा, चाहे हो पुलीस जो अनुमान जन्ती है, तो कोई लोगों का पहना है कि पुलीस से फर्विशन आदे अनुमान जन्ती रही करने के लिए, पिर से शायद वातावरं दिखाता है, और लोग है ये प्री प्लान था, पहले से दंगे कराने का। नहीं दंग्य कराने की कोई प्रिप्लान नहीं था किसी गावी और किसी भी मदब का किसी धरम के लोग दंग्य करना नहीं चाते हैं यह तो ऐसा होता है कि जब वह भीड होती है जो बच्चे मत्सिखोर ते न उसके वज़े से माहुल खराब होता है मस्ति जाने के बाद में कुछ जो समझदार लोग वो दे उनको लगता है कि यहां पर प्रॉब्लम के रहे हैं इसलिए यहां पर प्रॉब्लम करेड हुए लेकिन इसलिए पर काभू कर लेती यह और पुलिस इसको कंट्रोल कर लेती है और मुझे के पर्शोड कर थिया है, तो उसमें क्या कहना है? में डिएको एसे हैं कि कोई भी समाज का आद्म है कि यह वह हिंदु समाज का हो या either सब अपना अपना तेवार मनाने के लिएा हिंदु भाइन रहते हैं तो हिंदु भैन भाह Olay थाने वाले हुंनमा भाह आने वाले यहां पर अगर दिखने यह आपने यह मुसलमान का वक्त और वाहन पर लोग टराभी के लिए मेना बढ़ना रहते हैं। निध्य पर उप्राइब कि में अप्पीस को ऱादि में हैं मालोनी के अंदर के राजकारन जो हो रहे मालोनी में जो क काम कर रहे हैं सबसे पर पुलिस उनके अपर एक CBI जाज बिटा है और एक CBI जाज उनके पर इसलिए बिटा है जो लोगों को पकड़ा है उन लोगों को पूछे के बाइट तेरे को किसने मेसेज दिया था यहां पर लफड़ा होने वाला है उसकी चेन पर जाए ना एक आदमी को पुलिस प लुक के पास इतने लोग कैसी जमा होई और इतने लोग जमा हुए वो तो वहां पर नमाज करने नहीं के बाहर से गई जीसाब वहां पर व्यूडियो में लिख रहा है इनको यह प्लामिंग थी यह इनको एक मैसेज था यह इनकी तयारी थी ने देखिए ऐसे है जह मुझे जो जानकारी है उधर की को एक आनुसारा खेंटो जो पढ़ने के लिए काफी लोग आते हैं तो नमच्जित के भार भी वहंपे नमाज पढ़ने के लिए लोग आते हैं तो compound के अंदर भी नमाज होती है अगर आप ऐसे भी time पे जाएंगे कोई भी time पे तो आपको वहाँ पे नमाजी मिलेंगे रात में इशा के नमाज में यह जो तराभी के नमाज है इसमें तो वहाँ पे नमाजी आते हैं और रही बात gathering की तो जमील मर्चंड ने जो बात बताई है कि पोलीस जो DCP साब से उसकी बात हुई टी हैं और पोलीस के जो सिनियर साब है हैं इन लोगों से बात हुई थी इन लोगों ने भार की जो لوप फैल जो जमाती उसको काबू करने के लिए इन लोगों कंपाउंड के अंदर पब्लिक को बेजा, ऐसा जमील मर्चन का बूलना है, उस समय तो कि वहाँ पर चल रहा था हूँ तो मुझे पता ने, लेकिन जमील मर्चन का बोलना है और क्षिए सबसे वीडियोग है उनके सिखने के लिए देखने के लिए तो यह विए भाई आते देखने के लिये वहां पर मुसलमान का तो मुसल्मान दाला गया है नसी एम सब्सक्राइक निय Doll widely ना हिंदू ने किया है ना मुसलमानों ने किसी ने गैधरिंग किया नहीं ऐसा है और एक विक्तिगत अगर कोई परस्नलिय अगर किसी समाज के कोई सी प्रोगाम को देखने के लिए जाता है तो उसको तो कोई रोक नहीं सकता है जैसा जिस तरीगे से आप मुझे सवाल कर रहे थे हैं यहां पर इसमें किसका है कौन है किसने किया है क्यों गैधरिंग हुई तो उसके पर से मैं बता रहा हूं कि ऐसा तो मालोनी के अंदर कोई वातावरन नहीं ता जगड़े लपड़े का कुछ नहीं कि अगर इसके बाट भी अगर किसी नहीं हरकत की होगी तो सीविय इसके जाच करें ना जाच करने में क्या है है अगर तुम्हारे साथ कुछ हुआ था तो वहाँ पर जाना चाहिए था किसी एक समाज के पर कोछ हुआ था तो वह समाज गया पुलिचों के और उसने जा के बोला गए हमारे साथ ऐसा हुआ है इसलिए करवाई होई तुम्हारा दूसरा समाज क्यों ने गया यह समाज के ठेके दर किदर थे जो आज चिल्ला रहें कि एक तरफ करवाई होई वो ठेके दर पुछो जो मुसल्मान ठेके दर यहां पर बैटा है ना जो बोर रहें एक तरफ करवाई होई वो ठेके दर उस तेम पर का थे क्या उनको यह बात मालूम ने थी कि यहां पर करवा तो उस तरीके से मुसल्मानों में जोज भरा जाता है और जोज भरने काम चालू है और कुछ नी यह आप जो कह रहे है की कंग्रेस ने ऐसा जोज भरने का काम किया है तो कही ना कही बात का है आपकी तरफ से है कि इस जुमेदार Congress किस बात कि I mean जुमेदार Congress इस बात कि है कि Congress के leader and यहाँ पे मुस्लिम leader and Congress के क्हूं ने वे उस दिंग और उपर से उपर से तुम बार पुलिश होगी कि खड़े रहा किया वोलते हो कि सक्ते सक कार्वाई होनी चीए हां सारे लोगों को सिसी पुटेज में देखके आरेश किया जाना चीए कुछ दूसरे तरफ समाज के लोगों से मिटिंग करते हो क्यों बाई है सब एक तरफ बात करो खुछ आओ खुछ बैटो मैं इसके अंदर के कि इसका मसलिक हाल निकाले मैं एक मैशज देना चाहूं आपके चैनल के तुर आपके माद्यम के तुर कि बुढ़्डे लोग प्रोगाम करने के लिए जाईव लोग जो होते फोड़ी को देखने आए और यंग लोग प्रोगाम देखने आए था को जो चपल और बाटल चली इसके बारे में मैंने आपको पहले बताया कि सारे समाज के लोगों में शरारती बच्चे होते हैं उन श अजय को निया है और इसा कुछ नहीं है देखिए मैं आपको पहले भी बताया कि यहां पर मालोनी विवाक के अंदर जो मालोनी शेत्र है यहां पर भारती जंता पार्टी का ना कोई नगर सेवक है ना कोई है मैंने यहां पर तो यह अरकत है तो कॉंग्रेस पार्टी कर सकती है क्योंकि उनको तो यहां पर ओर्ड बैंक बनाना है तो यह आरकत तो बीजेपी ने कर सकती है कुछ फोटोज में और कुछ वीडियोस में तिकर आया कि ट्रक बरके बद बरके बाहर के लोगों को लाया जा रहा है तो दोनों पार्टी के लोग मालूम चोकी में दे उसमें विश्वाशन और उमिद देता ही गई है कि अब कि समाज के अंदर किसी समाज के अंदर किसी समाज के अंदर ये ने बोला जाता है कि कोई दंगा करो क्या है मुस्लीम समाज हो यह हिंदू समाज हो किसी समाज के लोगों को खाली इतने ज्यान रखना सेका कोई भी 4 मनाने से भू के वह हम तेवां मना रहे हैं वह एक इंसानित का तेवार लूगों की मदद करनी है लोगों को सात लेकर चलना है यह एक ऐसा तेवार, सभी के तेवार के अंदर कोई ये ने बोला गया कि दंगा करो, सभी के तेवार में ये बोला गया कि तेवार सब को ले के मनाओ, उसी तरी के सा सब लोग तेवार मनाना चाहिए, मेरा ऐसा बोलना है प्रवी आपहुएं च्रुद्ट रम्जान के पवित्र महने में ή कि बड़ा लुद अफ्जल महिना यह और मैं मेरे मुसल्मान भाइयों से गुजारिश करूआ आपके चैनल के माड़म के तुरु से जितना हो सके ओतना इबादत पेधिन दो ना ही यह इसने क्या किया। उसने क्या किया। उसने क्या बोला। हां चाला तु तवबा पड़ो सब पड़ो नमाज जितना हो सके उतना इबादत करो इबादत पे ध्यांदो मुसल्मान भाईयों को में एक अपना मैसेज दूँआ आपके चैनल के माध्यम से तो वीडियो को लाइक जरूर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए महमान हैं तो आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिएगा